जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी दिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप देखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तों इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जेमेल नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर करके आँगे बढ़ेंगे तो सात्यों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं अगर अभी तक आपने Self Study Classes एप डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर में सर्च करें Self Study Classes और एप जरू डाउनलोड करने ठीक है जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्तमित जैन यूटूब चैनल में तो सात्यों आज हम पढ़ने वाले हैं वर्णमाला ठीक है इसके पहले दोस्तों हमने पढ़ा क्या हिंदी भासा को पढ़ा हिंदी की बिविन बोलियों को पढ़ा आज हम वर्णमाला को पढ़ेंगे वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं हैना कितने स्वर होते हैं कितने बेंजन होते हैं यह सारी चीज़ें आज हम यहां पर पढ़ने वाले हैं तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है दोस्तों अज हम देखें कि बरनों की विवस्ते समूह को क्या कहते हैं वर्नमाला कहते हैं अब यसे अपन अलग अलग लिख दें आ यहां लिख दो बा का खंड ना हो खंड ना हो जैसे पानी तो पा धन अधन न और धन ई इसके बाद इनके पा आ ना ई टुकड़े नहीं किये जा सकते आता है इन ध्वनियों पा आ ना ई को क्या कहेंगे हम वर्न कहेंगे यानि कि जो पानी हैं दोस्तों इसमें ये जो है वर्णों से मिलकर कि ये सब्द बना हुआ है और ये जो वर्ण होते हैं इनके टुकडे नहीं हो सकते इनके टुकडे नहीं हो सकते हैना ये क्या कहलाते हैं ये ध्वनी कहलाती है ठीक है द्वनी या फिर वर्ण कहलाते हैं ये अक्षर भी इने कहा जाता ठीक है तो हिंदी में वावन वर्न हैं कितनी हैं वावन वर्न हैं जिसमें 11 क्या है 11 स्वर हैं और दोस्तो 33 क्या है 33 बेंजन है सभी को पता है चार क्या है संयुक्त बेंजन है ठीक है चार उसमें बेंजन भी है और दोस्तो दो उत्षिप्त बेंज है और किया होते है अनुस्तर होता है और यह बिसर्ग होते हैं अता हिनका इस प्रकार है सिह कितने अक्षर होते हैं इस स्वर कितने होते हैं 11 बेंजन कितने होते हैं 33 यह सर्द हम वर्णमाला को देखेंगे वर्णमाला कु दो भागों बाट गया एक तो आपका हो गया स्वर्व ठीक है दूसरा हो जाएगा बेंजन ठीक है तो इनको आपको याद रखेंगे यहां पर हम स्वर्व को देखेंगे दोस्तों तो स्वर्व को भी यहां देखो हरस्टो दीर्ग और सन्योक्त ठीक है यह क्या है स्वर्व कहलाती है और आप से यहां से पूछा जाएगा दीरगिस्वर कौन से हैं तो A, E, O ये क्या कहलाते हैं दीरगिस्वर कहलाते हैं ठीक है इनी के अंदर दोस्तों ये भी आते A, I, O, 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 ये भी दीरगिस्वर के अंतरगत आते हैं लेकिन सन्युक्त स्वर की अगर बात करें तो ये सन्युक्त स्वर कहलाती इतने, A, I, O, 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 O जाणिंत्रगत आते हैं और इन्हें दीर्गी स्वर्ग की स्रैनि में भी रखा जाता है फिर के सैंजुक्ति स्वर्व हो गये जो बर्ग होते हैं का से लेकर हो जाते हैं 25 हो जाते हैं तो यह क्या कहलाते हैं इस पर्स बेंजन कहलाते हैं अंतस्त बेंजन की अगर बात करें तो या रा ला और वा यह क्या कहलाती है अंतस्त बेंजन अब आप से चीदा पूछा जाएगा निमने वैसे बताईए कौन सा अंतस्त बेंजन है या फिर अंतस्त बेंजन नहीं है तो या रा ला वा ये अंतस्त बेंजन कहलाते हैं उसमें बेंजन की बात करें तो सा और हा ये क्या कहलाते हैं दोस्तों ये उसमें बेंजन कहलाते हैं ठीक है तो आपने देख दिया ये अंतस्त बेंजन उसम बेंजन और ये सपर्स बेंजन कहलाती है ठीके अब यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तो अनुस्वर तो यह अम बिसर्ग की अहाँ यह क्या कहलाती है अनुस्वर और बिसर्ग और इनको क्या कहा जाता है अयोग बाह कहा जाता है अनुस्वर और बिसर्ग को अयोग बाह कह जाता है ठीक है उत्षिप्त बेंजन कौन से हैं तो एड़ा उड़ा ये क्या कहलाती है उत्षिप्त बेंजन कहलाती है आप से पूचा जाएगा निम्न वैसी बताईए कौन से उत्षिप्त बेंजन है तो रा उड़ा आपको पता होनी चाहिए ठीक है फिर बात करें सन्युक करकी यहां से कॉस्छर बनता है निमनलव ऐसे बताए ये कौन सा सन्युक्त बेंजन है या पे नहीं है ठीकिए और ये आपसे पूंचा जाएगा कि छा किन वरणों के योग से बनता है तो आपको वיहर सा पता होनी चाहिए यह जो सन्युक्त होते है पहला जो वरण होता है इसमें हलन्त लगा रहता है मलत भी आदा रहता है तो यह भी आपको ध्यान रखने दो छत्रग स्रह यह क्या है आगत ध्षनिया कौन-कॉन सी हैं आगत दुनिया का, खा, गा, जा, फा यहाँ पर नुक्ता लगा रहता एक है ना यह क्या कहला आगत ध्षनिया कहला आगत ध्षनिया आपको पता होनी चाहिए ठीक है अब देखें हिंदी के स्वर हुने कहते है जिनका उछाण किसी अवरू से यह तो बहुत से हो स्वर के अढ़े हैं जाए गा यह खोShea है तो इतनी चीज आपको पता होनी चाहिए यह से ऐहीं से कटिरी अराम से एक दो बार वीडियो को देखिए धी दिर स्वर में में E, O, और A भी रखे जाते हैं, इनको भी दीरगी स्वर में रख दिया जाता है, ठीक है, और यह सन्युक्त स्वर भी अपन में यहां पर पड़ लिए, ठीक है, हिंदी के बेंजन पुलुथ पिलुथ हुआ 위해 के हमने देखा था कि वरणमाला को दो भागों में बाटा गया एक स्वर तुस्वर का देखा, कि स्वर स्वतंदर रूप से उच्छित होते हैं जबकि जो तो स्वरण की सहायता से दोस्तREY का उच्च किया जाता है तो तो देखें यहां पर स्वर कौन कौन से होते हैं दोस्तों, है ना, जैसे अपन देखें कि जो का है, यह आधा का और यह आ मिलकर के बनता है का, है ना, तो यह का क्या बन गया? इसमें आधा का है और आ है, तो यह आ क्या है? स्वर है, है ना, मतलब यह जो बेंजन है, यह जो क खा और आ मिल करके बना खा जब हम पूरा ना लेते हैं खा थीक है तो उनमें क्य उता है आच छुपा रहता है इसमें आच उस वरों की सहायता से यह बेंजन बोले जाते हैं उच्छी ठोथे ठीक है अता हिंदी में कितने हैं 33वेंजन है जो इस स्परर्ष बेंजन की बात करें तो या कैलाते हैं इस परेंजन केलाती कचट तप यासी कर लोक और तब तो काखा, गागा, यां, है ना, और इंग्या, चाचा, जाजा, यां, टाठा, डाढ़ा, ताथा, दाधा, ना, पापा, बाभा, मा, ये इस पर से बेंजन कहलाती है, ठीके, अंतस्त बेंजन या, रा, ला, वा, अंतस्त कहलाती है, आपसे पूचा जाएगा, निमने मैं इस बताई कौन सा अंतस्त बेंजन नहीं है, उसमें बेंजन की बात करने तो सा, सा, सा और हा, ये क्या कहलाती है, उसमें बेंजन कहलाती है, ठीके, स्वार जिन वरनों का उच्छन किसी अवरोध या बादा की करन होता है, ये अपने आप में स्वतंत्र होती है, इनका तो यहां गोबात और दोस्तों कि इसके तरी कहा जाता है जैसे जैसे ओen करकासित क्या होते हैं सिरमात्रिक होते हैं कौन से पिलुत स्वर तो ये स्वरों के बारे में अपने देखा अनुनासिक में आपने देखा ये इसका उचान नाक इमा मोह से होता है ये सा पूचा जाता है जैसे चांद गाव और दात इसका कैसे होता है उचान नाक और मोह दोनों से होता है ठीक है अ अनुस्वर देखो ये अनुस्वर ये क्या कहला था अनुनासिक अनुस्वर के बाद आने बाला बेंजन है इसकी धुनी नाक से निकलती है जैसे अंगद कंगन है ना तो ये अनुस्वर कहलाती है अनुस्वर और अनुनासिक ठीक है यहाँ निरना अनुनासिक देखो इसके उचाड में ना तो बिंदी और ना तो चांद बिंदी का प्रियोग किया जाता है वो निरना नुनासिक कहलाते है जिसी इलाहबाद, बनारास, इधर, उधर, इISHA कहलाती है यहाँ पर अनुनासिक जिनका उचाड नाक और मोहिँ दौनों से होता है अनुस्वर जिनका उचान दोस्तो नाक से होता है और निरनानुञासिक इसके उचान में ना तो बिंदी और ना तो चंदर बिंदीter का प्रियोग किया जाता है ऐसे सब्धे हैं इलाहबाद, बनारास, इदर ओधर यह क्या कहलाती है बिसर्ग देखो यहाँ भी अनुसुर की तरह स्वर के बाद आता है जैसे प्राता है काल मनह कामणा व्य क्या होता है? बिसर्ग होता है तो यह अपने दोस्तों वर्णमाला के यहां पर अपनने देखा कि किस प्रकार से हैं, यहां पर देखें परिक्चा उपियोगी महत्पूर्पूर्षतेäre को, पर छुस कहले देखें, यह जैstem, अग्रता स्ववर कौन कौन से हैं, यह अग्रतिशवर कहलाते हैं मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् यहां से question पूछे जाते हैं दोस्तों ठीक है इनको याद रखे ना हिंदी बेंजन देखो एक नजर में बेंजन जिनका उचान सवरों की तार सहायता से होता इस पर्स बेंजन कौन सी है तो का से मातक इनकी संक्या कितनी होती है पच्चीस होती है ठीक है अंतस्त बेंजन कौन इनकी संक्या कितनी चार होती है उत्षिप्त याजने दूइगुड़ी दूइगुड़ी बेंजन भी कहा जाता है इडा उढ़ा इनकी संक्या दो होती है आप से पूंचा जाएगा निमन मैंसी बताई कौन सा दूइगुड़ी बेंजन है कौन सा उत्षिप्त बेंजन है तो ये आपको पता होनी चाहिए, सन्युक्त बेंजन देखो, तो छा, त्रा, ग्या, स्त्रा, जो अन्न स्वरों की योग से, अन्न बेंजनों की योग से बनाय जाती है, है ना, ये क्या कहलाती है, सन्युक्त बेंजन कहलाती है, आगत दुनिया में हमने देखा, ये नुक्ता लगा है का खा गा जा ये नुक्ता वाली जो होती है आगत दुनिया कहलाती है ठीके प्रिकंपत या लुंटित जो हो जाती है रा आ जाता है रा ये प्रिकंपत या फिर लुंटित बेंजन कहलाता है ठीके पार्स्विक बेंजन कौन सा है तो ला है नासिक के बेंजन कौन सा ह तो यमगणनम जो बर्गी के पंचम अक्षर होते हैं वो नासिक बेंजन कहलाती है यमगणनम ठीक है अर्दिस्वर देखो या और वा ये अर्दिस्वर होते हैं ठीक है कंट का खा गा घा डा ये कंट से इनका उच्छन होता है कंट से ठीक है तालू से होता है चावर्ग का च पाचाट तप है ना और यहां देखो कंथ है फिर तालू चावर्ग तावर्ग मूर्धा से तावर्ग दंत से और अंत में पावर्ग जो होता है वो ओष्ट से होता है तो इनको अपन को याद रख़ें ना अंगला देखें दोस्तों इंग्या इंग्या वाला जो होता है इसक का दंत और नास क्या से होता है ना का ओस्ट और नास क्या से होता है मा का तो यह क्या है यानि की वर्ग का पंचा मेक्चर है और यह दोस्तों एक रंबा दिन का ओचार होता है ठीक है इनको अपन को याद रखती नहीं अब यहां पर आते हैं आंगे देखते हैं और भी बहुत प्राण बायू के आधार पर गोसत्तो के आधार पर उचान स्थान के आधार पर पर और मुख भाग के आधार पर ये बेंजनों का बरगी करन किया गया तो सबसे पहले हम देखेंगे दोस्तों प्राण बायू के आधार पर प्राणत्तु के आधार पर बेंजनों का बरगी करन दो प्रकार सी किया गया कौन-कौन से एक तो होते हैं अलप प्राण और दूसर प्रत्यक बर्ग का पहला तीसरा और पांच वार्ण को क्या कहा जाता है अलपप्रान के अंतरगत आती हैं महाप्रान देखो तो प्रत्यक बर्ग का दूसरा और चोथा जो वर्ण होता है वो क्या कहलाता है महाप्राण जैसे यहाँ पर कावर्ग में देखें तो यह दूसरा वर्ण है और यह क्या है चोथा वर्ण है तो यह काई की अंतरगत आएगा महाप्राण की अंतरगत आएगा बागी एक तीन और पांच यह अलपप्राण आएंग प्रत्यक बर्ग का का खागा यहां का पहला और दूसरा अगोस कहलाता है पहला और दूसरा अगोस ठीक है जैसे यहां पर देखें तो का और खा ये क्या कहलाएंगे ये कहलाएंगे आपके अगोस कहलाएंगे तो आप समझ गए बर्ग के 25 अक्चर में जो का चाटा का वर्ग चावर्ग होते हैं इनी बर्गे की प्रतम मतलब एक दो और सगोस मतलब तीन चार पाच ठीक है अलप प्रान तता महा प्रान में आने बाले बेंजन देखो प्रान तो क्या धार पर अलप प्रान दोस्तों इसको आपको याद रख लेना है सूतर है 135 और इसका है 24 एंसे याद कर लेना 135 है ना और प्लस अनतस्त 20 में आती हैं तो 135 मतलब क्या है बर्ग का परथम त्रतिये और पंचम तो यह क्या हो जाएगा का गा और यह यह चाजा यह तो यह क्या होती 135 याद रखने ना बोले 135 अलप प्रान है ना और 24 उसमय तो 24 में मतलब 2 और 4 तो दूसरा और चतोर तक्षर हो जाएंगे प्लस में इसमें उ 35 याद रख लेना महाप्रान 24 याद रख लेना मनलब 24 मनलब 2 और 4 बर्गी के 2 दूसरा अक्छर और चतोरत अक्छर और बर्गी के 1 पहला अक्छर तरती और पंचम- अक्छर इसलिए ये सूत्र दिया गए ऐिक तीन पाँच और दो 4 ठीक है इस प्रकार से बात कर आए अगोस तता सोग है घोस सघोस में आने वाले बेंजन कौन कौन से हैं अगोस में देखें तो एक 230 या निकी 12 ठीक है ऐसे और घोस या सघोस में 345 तो ये तो आपको पता चल गए ठीक है कि अगोस कौन से होते हैं बर्गे की प्रता मुर्दुतिये और घोस और सघोस घोस या जिसे सघोस भी कहा जाता है वो होते हैं बर्गे की 3-4-5 अक्षर ठीक है आपसे पूछा जाता है कि निमन मैंसे बताए कौन सा सघोस बेंजन है कौन सा अघोस बेंजन है तो अघोस आपको पता चल गया कि बर्ग सा सन्युक्त बेंजन हैं तो सन्युक्त बेंजन में चार विकल्प आपके पास हैं छा है ना चा टा और अउ तो सन्युक्त बेंजन पूछा गया तो सन्युक्त बेंजन हम पढ़ते हैं दोस्तों कौन-कौन सी छा स्रा ग्या और स्रा है ना यह क्या पढ़ते हैं अपन अब अंगला question आपको बताना है दोस्तो चा ध्वनी का उच्चान स्थान क्या है चार विकल्प है आपके पास दंत है तालब है पोस्ट है या फिर वर्स है तो आप लगाईए मैंने आपको बताए थी कि जब हम पांच वर्ग पढ़ते हैं और पांच वर्ग के का चा टा ता तो का वर्ग कंट से बोला जाता है उसके बाद चा वर्ग तालू से बोला जाता है का चा टा वर्ग जो मूर्दा होता है ता वर्ग जो होता है दोस्तो वो दंत से और पा वर्ग होता है ओस्ट से ठीक है तो यहाँ पर आपसे च्छा पूचा गया तो यह च्छा किस वर्ग में आता है यह आता है चावर्ग में ठीक है तो चावर्ग के जितने भी अक्षर होते वरन होते हैं वो काई से बोले जाते हैं दोस्तों वो बोले जाते हैं तालू से है ना तालू से बोले जाते हैं तो आपका उत्तर भी क्या हो जाएगा यहाँ पर C number, चा क्या है? तालब है, ठीक है? अंगला question देखो, कौन तालब ध्धोनी है? तालब ध्धोनी बताना है, अब आपसे बनेगा question, तो फटाक से बताइए comment में, चार बिकल्प आपके सामने, और तालब ध्धोनी आपसे पूछा गया है, तो दो second आपको दिये जाते हैं, और आपने बिल्कुल सही answer का chain किया है, किसर जो तालब ध्धोनी है, वो है चा, है ना? चाबर्ग जो है, चाबर्ग चाचाजा, ये तालू से उच्चड़त होते हैं, तो आपका उत्तर कहां चला जाता है? एक की तरफ, ठीक है? ये नम्मर आपका बिल्कुल सही होगा, इन में जो है, इन में से आपको पस्चिस्वर की बारे में बताना कि पस्चिस्वर की अंतरगत कौनसा वर्न आता है, ये आपको बताना, ठीक है? तो आपने chain किया है, दोस्तो बिकल्प नम्मर ए, और ए नम्मर आपका बिल्कुल शाही है, ठीक है? पस्चिस्वर की अंतरगत आता ये आपको बताना है दोस्तों। तो कौन से होते हैं? अपन ने पड़ा था कि दोस्तों बर्गे के प्रथम और दूत्य अक्षर होते हैं अगोस और बाकी 3, 4, 5 जो वर्न होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सगोस या फिर गोस है ना? तो यहाँ पर आपसे अघोस पूचा गया है तो बर्ग का प्रिथम और दोस्तो दुतिये यानि कि प्रिथम और दुतिये जो वर्न होते हैं वो क्या कहलाते हैं अघोस कहलाते हैं तो यहाँ पर पा और फा यह क्या है प्रिथम वर्न और दुतिये वर्न है ना पा वर्ग के प पिर्थम और दुतिये ये क्या कहलाएंगे दोस्तो अघोस कहलाएंगे अघोस ठीक है इसको याद रखेंगे अब आपसे अंगला कोस्चिन पूचा जाता है दोस्तो काब एंजन की विसाय में निम्न मैंसे कौन सा सही है काब एंजन की विसाय में बताइए अलप प्राण रखी का तो का यानही स्था का पूचा गया था है क्या मुचा गया था आज पूच автом की विस्त हो जाता है या नमबर सफी हो जाता है का के बारे में पूचा गया था तो यह आपका बिल्कु सही है अब दोस्तों इसके बारे में और भी प्रस्णों को देखते हैं यहां पर आ जाओ अंगला कोश्चन आपसे पूचा जाता है कि हिंदी में अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है किस ध्वनी का सूचक है यह रहे आपके चार बिकल्ब अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है बताईए नहीं है स्वरी नहीं है बताना है तो किस ध्वनी का सूचक नहीं है इंग्या किया रा या फिर या तो अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक नहीं है ये आप से बताया दोस्तों आपने पढ़े होंगे कि बर्गे के पंचम जो अक्षर होते हैं यम गड़नम जो अपन पढ़ते हैं दोस्तों ये पंचम अक्षर के बारे में अपन देखते हैं कि अनुस्वर से संबंदित होते हैं और यहाँ पर नहीं है पूछा गया तो यह जो या है या यह नहीं है अनुस्वर का सूचक नहीं है या तो तर क्या हो जाता है आपका D नं है तो एक किस बर्गे की अंतरगत आता है आपने पढ़ा होगा चा चा जा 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 इयां है ना पढ़ा है तो चा बर्गे की अंतरगत आता है इयां तो चा बर्गे आपने देखा कि ये चा बर्गे का जो उच्छानिस्तान है वो क्या है चा बर्गे का तो अपने देखा था कि कावर्ग तो कंट से उच्छित होता है फिर का के बाद आता है चावर्ग तो चावर्ग ये काई से होता है तालू से तो यहां भी क्या हो जाएगा यहां भी बोले सर तालब होगा इसका उच्छानिस्तान तालू होगा तो आपका उत्तर कहां चला जाता है एकी तरफ चला जा अब अंगला question आपको बताना है कि जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्माड होता है उन्हें क्या कहते हैं बताईए ध्वनी पिर्ती ध्वनी वानी या फिर स्वनेम क्या कहा जाता है और आपने बिल्कुल सही answer चैन किया है कि सर उन्हें कहा जाता है श्वनेम क्या कहा जाता है श्वनेम और आंसर आपका D number बिल्कुल सही हो जाता है जी नंबर सभी लोग कमेंट में जरूर बताएं वीडियो को सेर जरूर करें और सेल्फ इस्टेडी किलासेस का एप जरूर डाउनलोड करें ठीक है यहाँ पर आपके लिए कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित का पंजाब मास्टर केडर के लिए TGT PGT आदी सभी जिसमें हिंदी साहित पूछा जाता है अब यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों दपा बताना है कि तालब दवनियां है यह मूरधन उत्षिप्त दवनियां है इनका प्रयोक सब्दि की आरांब मद तथा अंत में सर्वत्र किया जाता है या फिर दोनों महाप्राण है अब ये चार बेकल्प में से आपको चैन करने के लिए बोला गया कि ये जो ध्वनिया है इनके बिसाय में सुद्ध कतन कौनसा है तो आपने बिलकुल सही आंसर लगाया है कि सर ये मूर्धन उत्छिप्त ध्वनिया कहलाती है अर्थात इन्हें दुई गुड़ी बेंदन भी कहा जाता है है ना तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका बी नमबर ठीके बी की तरफ आपका राइट अंसर फिर अंगला क्वेश्चन है दोस्तों कि उच्चान की द्रश्टी से सा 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 बेंजन किस प्रकार की माने जाती है ये जो सा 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 है ये बेंजन किस प्रकार की हैं दो हो जाता है दोस्तों ये कहलाते हैं क्या उसमें उसमें कहलाते हैं तो उत्तर चला जाता है कहाँ पर सी की तरब चला जाता है जो बिल्कुल शही आंसर है ठीक है अंगला question निम्न मैंसे कौन वर्ण अंतस्त नहीं है अंतस्त कौन सा नहीं है बताईए या रा हा या फिर वा अंतस्त कौन सा नहीं है अंतस्त नहीं बताना अंतस्त अपन ने पढ़े थे कौन कौन से पढ़े थे या रा ला और वा के अंतस्त बेंजन के अंतरगत आते ठीक है तो अप पर जो हा दिया है कि अंतस्त के अंतरगत नहीं आता और चला जाता है उत्तर किस तरफ बी की तरफ ठीक है वेर यूड अंगला क्वेस्चन दोस्तो या रा ला वा बेंजनों को क्या कहते हैं यह भी क्वेस्चन आपसे पूछ लिया गया और ऐसा पूछा भी जाता है कई बार तो बताईए क्या कहते हैं या रा ला और वा बेंजनों को क्या कहते हैं आसान क्वेस्चन सबसे बनना चाहिए यह क्वेस्चन हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों है ना तो यहां पर आपका बिलकुट शही है आंसर क्या है अंतस्त बेंजन इने कहते हैं या रा ला वा इन बेंजनों को अन्तस्त बेंजन कहते हैं और एक कई बार पूचे गए हैं फिर अंगला क्वेश्चन आप से पूचा जाता है दोस्तों कि निम्न मैंसे वह कौन सा सब्द जिसकार्थ अनुरूप उपयोक्त तथा ओचित तीनों ही है पून परयाप्त या फिर अपन यहां पर देखते हैं यहां पर आपका दो बिकल्प और दिये हैं दो बिकल्प आपको यहां पर दिये हैं दोस्तों यह हैं बेतो का और समुचित है ना तो यहां पर तो आपका यह समुचित सही हो जाएगा समुचित मतलब ओचित भी होता है पूर्णी भी होता है इस प्रकार से ठी तो ये डी नमबर तो आपका बिल्कुर सही हो जाएगा फ्रंगले क्वेस्चन को अपने देखेंगे कि हिंदी वर्नमाला में उसमें वेंजन कौन से हैं उसमें वेंजन बताना है ये चार विकल्फें उसमें वेंजन हम पहले भी पढ़ चुके हैं और यहां भी आपको बतान है कि उसमें वेंजन कौन से हैं तो आपने बिल्कुर सही आंसर चैन किया है कि सर उसमें वेंजन की अगर बात करते हो तो यह जो सा और हा दिया है कि कहलाते हैं क्या उसमें वेंजन और यह नमबर आपका बिल्कुर सही हो जाता है यह नमबर ठीक है वेरियोड हिंदी के जि उन्वरनों को क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है शगोस कहा जाता है अल्प प्राण कहा जाता है या फिर महाप्राण कहा जाता है तो आपका right answer बिल्कुर शही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर उन्हें कहा जाता है अगोस क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है और अगोस जो होते हैं आपने देखा होगा बर्गे के प्रिथम और दुतिये बर्गे के प्रिथम और दुतिये वर्ण क्या होते हैं अगोस होते हैं और तीन चार और पाँच ये क्या होते हैं दोस्तों ये सघोस होते हैं बरगे के तीन चार पाँच ठीक है इनको अपन को याद रख लिना है और सघोस और अगोस हो गए अलपिप्रान कोण होते हैं एक तीन और पाँच अलपिप्रान कोण से होते हैं दो और इनको याद रखेंगे हिंदी में मूलता है वर्णों की संक्या कितनी होती है वर्णों की संक्या बतानी है तो ये तो सभी को पता है कई बार पूचा भी जाता है तो तरह आपका यहां पर चला जाता है वावन हिंदी में मूलता है वर्णों की संक्या होती है वावन जो किस्त हैं तो हिंदी बर्नमाला में स्वरों की संक्या कितनी मानी जाती है यह उत्तर आपको बताना है और स्वरों की संक्या आप से पूचा गया तो उत्तर चला जाता है ग्यारा की तरफ ठीक है ग्यारा और ए नमबर आपका बिल्कुश सही है और दोस्तों दो होते हैं कौन से अम और आहा अयोगवाह कहलाते थी के अयोगवाह, यहाँ पर स्थी आपका सही है, हिंदी बारनमाला में बेंजनों की संक्या कितनी है, तो यह चार विकल्प हैं, और बेंजनों की संक्या आपको बतानी है, तो कितनी माने जाती है, 32, 33, 34 या फिर 36, तो आसान सा question, बेंजन पूछा गया, जिन सब्दों के अंत में आ आता है, उन्हें क्या कहा जाता है, अनुस्त्वर, अयोगवाह, अंतस्त, या फिर अकारांत, क्या कहा जाता है, जिन सब्दों के अंत में आ आता है, और आपने चैन किया है, जिन सब्दों के अंत में आ आता है, उन्हें कहा जात प्रणाता है क्या अकारांत ठीक है और डी नमबर आपका अकारांत बिलकुल शाहिए जी नमबर ठीक है यह सरल क्वेस्चन है लेकिन पूछे भी जाते हैं दोस्तों इनको आपको बताना है अयोगबाह है अयोगबाह है बिसर्ग महाप्राण संयुक्त बेंजन या फिर अलप प्राण तो अपनने पड़े थे क्या पड़ा था कि जो अम होता है और जो आहा होता है यह क्या कहलाते हैं यह अयोगबाह कहलाते है इसको क्या बोलते इसको बिसर्ग बोलते बिसर्ग यहाँ पर दिया है तो यह क्या है अयोगबाह है यानि कि यह नमबर आपका बिलकुल चाहिए तो पस्टिस्वर यहां पर आप से पूचा गया तो पस्टिस्वर की अंतरगत आता है कौन सा आपका कमेंट जल्दी से आना चाहिए और राइट आंसर चला जाता है बिकल्प नम्मर एक की तरह पस्टिस्वर जो होता है वो होता है ए ए आपका विल्कुल शाहिए ठीक है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन देखते हैं यहाँ पर की निम्न मैंसे बताईए किस सब्द में दुइत्ट वेंजन हैं दुइत्ट वेंजन बताना यहाँ पर पु कॉस्चन पूछा गया है दिल्ली दिल्ली में इसे दुइत्ट वेंजन जो होते हैं आदा ला और लाया इस प्रकार से अगर वेंजन आते हैं तो इनको क्या कहा जाता है दुइत्ट कहा जाता है यह कॉस्चन आता है कई बार और जिन्होंने नहीं पढ़ा होता तो बोलते ह यह क्या वला है पूँच ली गई यह क्या पूचा गया दुट वेंजन तो आज तक नहीं पड़े है ना, इसलिए तयार रहना हिंदी वर्नम आला में अयोग वाह वर्न कौन से हैं, चार बिकल्प हैं, अयोग वाह वर्नों को अपन को चेहन करना है, तो कौन से होते हैं कोई नहीं पूझा गया अमानक पूझा गया यहां पर ऑमानक बरन पूझा गया तो आमानक जो वरन माना जाता है दोस्थ लिए क्या मना जाता है और इतर चला जाता है आपका C की तरफ box नमबर आपका Fel م निवन में ऐसे कौन सा घोस वर्ण है और घोस वर्ण की बारे में तो अपने पड़ाई है घोस यानि कि सघोस, सघोस को ही घोस कहा जाता है, तो अपने देखा था कि बर्ग का प्रतम और दुति एक्षर अघोस और तीन चार पाँच सघोस, ठीक है, किलियर, अब यहाँ पर था आप से घोस पूँचा गया यानि कि गोस पूचा गया तो 3, 4, 5 तो हम देखते हैं दोस्तों कि जो मा हैं ये क्या है पंचम बर्न है कि नहीं, बिल्कुल है तो ये क्या कहलाएगा ये घोस या सघोस के अंतरगता आएगा तो ये खा जो है ये द्वतिये वर्न है चा जो है ये प्रतम है ये ठा दुतिये वर्न है तो प्रतम और दुतिये तो काई के अंतर गताते हैं और घोस के अंतर गताते हैं और ये जो मा है ये पंचम वर्न है ठीक है तो पंचम वर्न काई के अंतर गताएगा ये वो लिसर घोस या फिर सगोस के अंतरगत आएगा ठीक है अपर ब्रेंज के कितने प्रकार होते हैं अपर ब्रेंज के बताना है दोस्तों इस प्रकार से अपर ब्रेंज के पूचे गए हैं तो अपर ब्रेंज के होते हैं दोस्तों यहाँ पर 25 प्रकार होते हैं है ना तो यहाँ पर 20 नमबर किस प्रिकार के बेंजन है तो अपन ने इनको पड़ा है कि सर जो विभिन बेंजनों के या सुरों के मेल से जो बनाय जाती है तो दोस्तो योग से बनाय जाती है अन्य वरनों के योग से बनाय जाती है वो क्या कहलाती है सन्युक्त कहलाती है तो छत्रा और ग्या कि विभिन कमेंट में सभी लोग बिलकुल सही बहुत ड़ी यह आंसर बताया है कि a और i a क्या है कंट तालू क्या होते है कंट तालू होते हैं और बिकल्प नमबर d की तरफ आपका उत्तर चला जाता है ठीक है अगोस वर्न कौनसा है वर्न माला में यही तो पूछा जाता है दोस्तों सभोस अगोस कंटे तालू, उच्चान स्थान, इनी को अपन को पढ़ना पढ़ता है, हैना अघोस वरन बताना है, और अघोस में आपको यहाँ पर चार विकल्प दिये हैं, और चार में से आपको चैन करना है, तो यहाँ पर आपका दोस्तों सा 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 जो आते हैं, ये भी अघोस के तो आपका उत्तर चला जाता है D की तरफ, ठीक है? D नम्मर आपका सा, सा और सा ये तीनों जो सा होते हैं कि अघोस वरन की अंतरगत आते हैं तो यहां पर उत्तर भी चला जाता है D की तरफ, ठीक है? अल्पप्राण बर्ण कौन से हैं अल्पप्राण और महाप्राण अपनने पड़े हैं अल्पप्राण एक तीन पाँच यानि कि बर्गे के एक तीन पाँच बर्ण होते हैं बाकी महाप्राण दो और चार बर्ण होते हैं ठीक है तो अल्पप्राण बर्ण कौन से होते हैं ये आपको यहां पर बताना है तो बर्ग का प्रथम और तरतिय वरन अलप प्राण होता है तो प्रथम में का और गा क्या होता है तरतिय तो यह B nummer आपका क्या हो जाएगा यह अलप प्राण वरन कहलाएंगी तो B आपका Right Answer बिल्कुर शायोई गारगा ठीक है अगला QC निमन मैंसे नासिक के बैंजन कौन से हैं जिनका उच्चान नाक से होता है दोस्तों बताईए तो अपने देखते हैं पंचम अक्छर जो होती हैं पंचम क्वेंटर में एक कहां पर वरन दिया है वो भरन कोंशा है वह इन्हां है नंडर नासिक की तरफ आपका उद्तर बिलकूंieß और था ठीक है तो यह क्या कहलाते हैं उसमें संघर्षी कहलाते हैं कौनसे यह सा सा साहाव जो वर्ण होते हैं यह उसमें संघर्षी बेंजन कहलाते हैं इनको याद रखेंगे और कंटे में हम पढ़ते हैं, जो बरग़ के जो पृतम अक्चर होती हैं, दोस्तो वो क्या कहलाता है, वो काभरगक कहलाता है दोस्तो कंठे, यानि कि इनका जो चान होता है वो कंट से होता है और यहाँ पर आपने बिलकुर सही आंसर बताया है कि जो कंट धनिया है वो है कौन सी कावर्ग का खा गा गा इंग्या जो होता है यह क्या होता है कंट से ठीक है अब ग्यावरन किन वरनों की संयोग से बना है ग्याग्यानी का बताना है कि ये किन बरणों की संयोग से कई बार question में पूचा गया कि ये किन बरणों की संयोग से बना होता है तो बताईए चार बिकल्प हैं सबी लोग comment में लिखते जाए वीडियो को like जरू कर दें और रोज किलास आट बजे होती है दोस्तों एक नई किलास आपको प्रेशित की जाती है या बरण किन बरणों की संयोग से बना है ये उत्तर अगर एक continue आप देखते हैं दोस्तों तो ब्याकरण में इससे हटके कोई question नहीं आ सकते हैं तो आपको continue देखना है और 35 का उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों कि आदा जा हलंत वाला जो जा है और इया वनकर की क्या बनाती है या कई बार question आ गया है इसलिए या रहना है अंगला question है अनुनासिक का संबंद होता है तो किस्ते होता है केबल नाक से केबल मोह से नाक और मोह दोनों से या फिर इन में से कोई नहीं बताइए अनुनासिक का संबंद जो होता है वो किस्ते होता है हमारे पास चार विकल्प हैं चार में से अनुनासिक का आ आपने चैन किया है दोस्तों कि अनुनासिक का जो संबंद होता है केबल नाक से नहीं होता नाक और मोहदोनों से होता है तो तर चला जाता है आपका C की तरफ सी नम्मर आपका बिल्कूर सही हो जाता है अंगला क्वेस्चन है दोस्तो छा वर्न छा वर्न किसके योग से बना है छा छत्री यानि कि छत्रग स्रे जो होते हैं ये क्या होते हैं संयोक्त वर्न कहलाते हैं यानि कि दोस्तो ये अन्वर्नों की सहायता से बनते हैं तो योग से बनते हैं ऐसे इच्छावरन आपको बताना है कई बार पूचा गया और कई बार उत्तर भी गलत करके आते हैं कुछ लोग है ना कभी कभी यहां तो नहीं दिया कभी क्या दिया जाता है का पिला सा दिया जाता है है ना और यहां पर आदा का और सा दिया जाता है हलंत वाला का तो आपका उत्तर ये बाला होता है, आदा का और सा होता है, मिलकर के क्या बनते हैं, छा बनते हैं, है ना, तो याद रख लेना, अगर हलंत ना लगा हो, तो ये गलत हो जाएगा, उत्तर सही क्या होगा, ये हलंत बाला का होगा, और सा होगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे, अंगला question है कौन सा टावर्ग नहीं है टावर्ग नहीं है बताना है ठा धा घा या फिर रडा तो कौन सा टावर्ग नहीं है अपन बर्ग के दोस्तों 25 अक्षर पढ़ते हैं है ना तो कावर्ग खावर्ग कचट तब पढ़ते ना पन कचट तब कावर्ग चावर्ग टावर् कावर्ग की अंतरा गताता है तो काखागा आपन पड़ते हैं उत्तर चला जाता है आपका डी की तरफ डी नमबर आपका बिलको सही हो जाता है अंगला क्वेस्चन है कौनसा वर्ण उचान की द्रश्टी से दंत नहीं है दंत नहीं है पूछाए दोस्तो तो बताइए किसका उचान दंत से नहीं होता तो मैंने आपको बताया था कावर्ग कंट से है ना चावर्ग दोस्तो काईसे तालू से और चा के बाद आता है तावर्ग तो तावर्ग होता है मूर्धा से है ना और तावर्ग जो होता है वो दंत से होता है और पावर्ग होता है ओस्ट से तो य तालू से उच्छरित होता है तो आपका उत्तर डी नमबर बिलकूर सही हो जाएगा तालब बेंजन है तो कौनसा है बताईए तालब बेंजन कौनसा है चार विकल्प हमारे सामने है तालब बेंजन यानि की तालू से जिनका उच्छान होता है वो कौनसे है तालू से बताना वो मूर्धा से और तावर्ग जो होता है वो दंत से और दोस्तो पावर्ग ओस्ट से तो तालू पूचा है तो आपने उत्तर लगा दिया है चावर्ग चावर्ग काई से के चावर्ग होता है दोस्तों तालू से अंगला कोश्चन आपसे पूछा जाएगा अनुनासिक बेंजन कौन से होते हैं बताइए बर्ग के प्रतमा अक्षर बर्ग के तरतिया अक्षर बर्ग के चतुर्था अक्षर या फिर बर्ग के पंचम अक्षर चार बर्ग के पंचम अक्षर जो होते हैं ये अनुनासिक बेंजन कहलाते हैं और आपने बिल्कुल सही चेन किया है वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करते जाईएगा और रोज रात 3-8 वजे इसी प्रकार से अपन पड़ते हैं प्रेक्टिस करते हैं इस्थान के आधार पर ब ये जरूर डाउनलोट करना है इस्थान के आधार पर बताईए कि मूरधन बेंजन कौन सा है तो उत्तर चला जाता है आपका डा और धा डा और धा ये मूरधन बेंजन के अंतर गताते हैं और सी आपका बिलकुल सही हो जाता तो सी नमबर सभी ने सही बताया अब आंसर गा जा और फा ये धुनिया किसकी हैं ये जो नुक्ता वाली धुनिया होती हैं दोस्तों ये नुक्ता लगाना नीचे ये जो नुक्ता वाली धुनिया होती हैं ये धुनिया किसकी होती हैं संस्कृत की होती हैं अर्बी फार्सी की होती हैं या फिर या फिर यहां पर आ जाते हैं अंगले जो अपने बिकल्प हैं उन बिकल्प को अपने यहां पर देख लेते हैं अंगले जी की हैं या पिर डक्षणी भासाओं की हैं तो आप पहले ही समझ गए हैं कि जो नुक्ता वाली धुनिया होती है यह वाली है ना कि बानी जाती हैं दोस्तो अर्बी फारसी अर्बी फारसी की मानी जाती है इनको याद रखेंगे अंगला question है यहाँ पर आपको बताना है कि बताईए कि नभीन विक्सित ध्वनिया कौनसी है नभीन विक्सित ध्वनियों के बारे में बताना है नभीन वेक्सित ध्वनिया कौनसी कहलाती है ये चार विकल्प मैंसे आपको चैन करना है फटाक से उत्तर बताना है दोस्तो इसके पहले हमने हिंदी भासा के भासा को पढ़ा बिस्तरित पढ़ा फिर उसके प्रस्ने पढ़े फिर दोस्तो अब हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं अंगला कॉस्चन है हिंदी भासा में बेध्वनिया कौनसी है जो जो दूसरी ध्वनियों की सहायता से बोली या लिखी जाती है वो ध्वनिया क्या कहलाती है यहाँ पर चार विकल्प हैं स्वर वेंजन वर्न या फिर अक्षर क्या कहलाती है हिंदी भासा में बेध्वनिय की सहाइता से बोली जाती है तो बे कहलाती है बेंजन बेंजन कहलाती है और बी नमबर आपका बिलकुर शही है अंगला क्वेस्चन यहां पर आपको बताना है दोस्तों का खा गा फा कौंसा उर्दू से लिया गया है उर्दू से बताना है कौंसा उर्दू से लिया गया का ख खावरण जो है खा वरण ये उर्दु से लिया गया यहीं कि आपका उत्तर जो हो जाता है वो डी नंबर बिलकुल शहीई हो जाता ठीक है next है कौन सा वरण घोस है घोस बरण बताएए कौन सा घोस बरण है कि चार बेकलपें घोस बरने का आपको चैन करना है घोस और अघोस अघोस होते हैं बरगे के एक और दो यानि कि प्रितम और दूती एक्षर क्या होते हैं अघोस और तीन चार पाँच जो होते हैं सगोस कहलाते हैं तो यहाँ पर बताईए घोस या सगोस बात यह कि यह गोस को सगोस बोलते हैं सगोस को घोस भी बोलते हैं तो सगोस कौन से होते हैं तेन, चार और पाँच सगोस होते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों ता, था, दा दा क्या होता है दा त्रतिय वर्न है तो यहाँ पर जो दा है ये क्या कहलाएगा घोस कहलाएगा या फिर इसे सघोस भी कहा जाता है तो सघोस भी याद रख लेना अंगला क्वेश्चन है आपका कि कौन सा सघोस महाप्रान ध्वनी है सघोस महाप्रान ध्वनी कौन सी है खा है जा है घा या फिर ठा है सगोस महाप्राण ध्वनी के बारे में आपको चेहन करना है प्रश्न किरमां के 48 और 48 में सगोस की बात आई है सगोस भी है और महाप्राण भी है तो सगोस में अपने देखा था कि 3, 4, 5 और महाप्राण में अपने देखा था 2 और 4 तो यहाँ पर चार, यानि की चोथा जो बर्न है, चतुर्थ जो बर्न है, बर्ग का चतुर्थ जो बर्न है, देखो कौँसा है, है ना, बताइए, एक खा महाप्रान तो है, लेकिन सगोस नहीं है, है ना, तो का, खा, गा, घा, यह जो घा है, यह क्या है दोस्तों, यह जो घा है कि सघोस भी है और महाप्राण भी है है ना कि सघोस भी है और महाप्राण भी है तो तरफ कभी नंबर की तरफ चला जाता है अब यहाँ पर अपन को सुमेलित करना है कि स्वर्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् तो स्वर्ध्वनिया तो अपन ने पढ़ दिया, बोले सर स्वर्धों ये है, बिलकोर शवह है, है ना, तो तालब ध्वनिया कौनसी है, तालू से कौनसी उच्छրित होती है, बताए naw TER bात ती है, तो र्पप्राण की बात आती है, तो र्प कौनसी होती है एक तीन पाँच अल्पिप्राण और दो चार महाप्राण होती है तो एक बताईए कौन कौनसी है एक तीन पाँच में कौनसी आ रही है एक तीन पाँच में बताना है और यहाँ पर घोस द्वनिया पूछी गई घोस धनियों में क्या आता है दोस्तो घोस मतलब होता है सघोस और सघोस में आती है कौन सी तीन, चार, पाँच, छीक है तो इसको भी अपन को याद रख रिना है और यहाँ पर जो आपका उत्तर दिया है वो d number दिया है और d number में दोस्तों आपका क्या हो जाएगा तीसरे का तीसरा यानि कि दोस्तों यहाँ पर एक का चाटा ताहनता पा और टा बिलकुल शही है यानि कि जो अलपे प्राण है ये तो एक तीन पाँच में ये पूरी आ जाएंगी ठीक है और ये जो घोस धनिया है गोस में आती है कौन को इनती तीन चार पाँच और दोस्तों के सन्युक्त वर्न भी इसमें आ जाती है तो चा धा और भा ये भी हो जाएगा तो यहाँ पर अपने देख लिया स्वरध्वनिया कौन सी हैं स्वरध्वनियों में अम आहा ये सबी आ गए तालब ध्वनियों म किस ध्वनी प्रिविर्टी का उधारन है चक्र का चक्का हो जाना किस ध्वनी प्रिविर्टी का उधारन है यह आपको बताना है चक्र का चक्का चक्का हो गया है आपन बोलते चक्र लगाओ अब चक्र का हो गया चक्का तो यहां पर बिस्मी करण है ना किस ध्वनी प्रिवि आपका बिल्कुल सही जो widespread हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा यहाँ पर देख लो एक बार अंगला है पाध्वनी का उच्चान स्थान क्या है पाध्वनी का उच्चान स्थान आपको बताना है दंत है उस्ट है मूर्धन है या फिर कंठ है बताईए पाध्वनी अपन पढ़ते हैं ना का चा टा ता पा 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 जो होता है पा उस्ट से तो एक क्या कहलाएंगी पाध् जो है उस्ट से उच्छरित होता है तो आपका राइट अंसर चला जाता है बी की तरफ और उस्ट आपका बिल्कुल सही हो जाता है बी नम्मर आपका सही हो जाता है अर्धस्वर बताना है दोस्तों अर्धस्वर कौन से हैं अर्धस्वर कई बार पूँचा गया है कि एक क्व कहलाते हैं और बिकल्प नम्मर एक जो है उसकी तरह पांतर आपका चला जाता है स्वर्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् किलासेस एप जरूर डाउनलोट कर लें जिन्हों ने अभी तक नहीं किया है प्ले स्टोर में सर्च करें सेल्फ स्टडी किलासेस ठीक है हिंदी के इस पर्स बेंजन के पांचों बर्गों के दूसरे और चौते वर्न होते हैं क्या होते हैं अलपपराण महापराण पांचों बर्गों के दुतिये और चतौत वर्न क्या होते हैं यह सरल कोस्चन आप से पूछ लिया गया क्या होते हैं आपने बिलकुछ सही आंसर बताया कि पांचों बर्गों के दूसरे और चतौत जो वर्न होते हैं वो कहलाते हैं महापराण महापराण यानि बी नम्मर आपका बि बिसर्ग का प्रियोग किन सब्दों में नहीं होता बताईए किन सब्दों में नहीं होता तदभाव सब्दों में तत्सम सब्दों में संकर सब्दों में या फिर उपरयोगत सब्दों में तो किन सब्दों में बिसर्ग का प्रियोग नहीं होता ये आपको बताना है और दोस् से कुछ सब्द संकर सब्द होते हैं हिंदी की साध हुनी कई बार एक क्वेस्चन पूछा गया इसको तु याद रख ले नगा वो क्या होगा तालब्व होगा तालब्व प्रय्फ क्राण द्याइटाइब है योज्याज, प्रफश आल प्रज्फ क्राण दो próxim है गोस आर्फ अल्पराण कि Ст य्वाज क्न कि वह सुवर मतले स्वथ और अल्पे प्राण भी है ठीक है तो ये आपका D नम्मर बिल्कोज हो जाएगा अघोस का सा है अघोस मैंने आपको कई बार बता UP अघोस मैंने को कई बार होते हैं जो बर्न होते हैं जो बर्ग का प्रित59 और प्रित59 ऐक्षर एगोस कहलाते हैं ठीके तो एगोस और दोस्तो अगोस की अंतरगत S.A.S. भी आते हैं तो इनको याद रखे ले ना अगोस वरन की अंतरगत सा सा भी आतế हैं तो D नमपर आपका बिलकुर सही हो जाएगा ए अगोस अँगोस वर्न की अंतरगत ठीके तो D आपका सही नमपर कैसी कौन सा वर्न है स्वर है स्वर बताएए कौन सा है तो यहां पर स्वर पूचा है तो आपको उत्तर बताना है इनका दोस्तो अयोग बाहे की अंतरगत आता है लेकिन अगर यहां सा स्वर्फ क्वेस्चन आया है तो आपका उत्तर आई सही होगा आई यहनि कि ए नम्मर आपका बिल्कुल सही है ठीक है ए जिनों ने लगा है उनका इंसर राइट है और दोस्तो आज हमने यहां तक दोस्तो स्वर्फ बर्नमाला की बारे में पढ़ा इसी प्रकार से आप लोग पढ़ती रहें वीडियो को लाइक करती रहें सेयर करती रहें अपने मित्रों तक और दोस्तो डटे रहें और सेल्फ इस्टरी किलासेस का एप डाउनलूट कर लें जिन भी सातियों को ज यारी के लिए हम भी आपके साथ हैं आप भी पढ़ाई करें आज के वीडियो के लिए बस इतना ही जैन नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूं कि यह जो सेल्फ स्टडी किलासेस इस प्रकार से जब अब दोस्तो इसको इंस्टॉल करना ही यहां से आप इंस्टॉल करेंगे तो बहां पर आपको नमबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रजिस्टर करके आंगे बढ़ेंगे